आज हम नौजवानों को बता रहे हैं कि हमें एकता में, हमें समूह में, हमें संगठन में किस प्रकार anand में रहना चाहिए। anand का अर्थ है खुशी, और खुशी हमें अंदर से प्राप्त होती है। संगठन का अर्थ है आपस में जुड़ना, आपस में मिलवर्तन की भावना, आपस में प्यार की भावना। जहाँ एकता होगी, मिलवर्तन होगा, दृढ़ता होगी, वहाँ एक दूसरे का सम्मान होगा, एक दूसरे से प्यार हो प्यार होगा, एक दूसरे के विचारों का आदर सम्मान होगा। ऐसे संगठन में, ऐसे समूह में रह कर के हमें अति anand की प्राप्ति होगी। विवाह पार्टियों में हम देखते हैं कि हमें हर कोई खुश नजर आ रहा होता है। उसका एक ही कारण होता है कि हम दूसरे के विवाह में शामिल होते हुए जिसका विवाह है उसको ये कहते हैं कि उसने बहुत अच्छा काम किया है, उसको बधाई देते हैं और अंदर से खुश होते हुए चेहरे पे भी वही मुस्कुराहट लाते हैं, खुशी खुशी खाते पीते हैं। हमने ये अनुभव किया है कि यदि नौजवानों के संगठन में आपसी सद्भाव है, आपसी प्यार है, तो कभी भी हम विपरीत काम नहीं कर सकते। विपरीत काम कैसे? जैसे एक ही घर के अंदर मान लो पांच भाई हैं या चार भाई हैं या तीन भाई हैं या दो भाई हैं। एक भाई कहता है कि मैं चाय पीऊंगा, दूसरा कहता है कि मैं फीकी चाय पीऊंगा, तीसरा कहता है कि मैं गुड़ वाली चाय पीऊंगा, चौथा कहता है मैं चीनी वाली चाय पीऊंगा, और पांचवा कहता है कि चाय थोड़ी सी होनी चाहिए, मतलब कि चाय की पत्ती तेज नहीं होनी चाहिए। अब चाय के नाम पर भी पांचों भाइयों में अलग अलग विचार हैं। चाहे चाय को छोड़ दीजिए, किसी और बात पे चलते हैं। जैसे सुबह का जागना, एक भाई उठ रहा है प्रातः काल में चार बजे, दूसरा भाई उठ रहा है छः बजे, तीसरा भाई उठ रहा है सात बजे, पांचवा उठ रहा है दस बजे। इस प्रकार उनका रहन सहन, उनका खान पान, उनका चाल चलन और भी अन्य कई बातें हैं जो एक ही परिवार के सभी सदस्यों में अलग अलग हैं, तो वहाँ खुशी नहीं प्राप्त हो सकती, वहाँ आनंद की प्राप्ति नहीं हो सकती। इससे निकलकर, परिवार से निकलकर यदि कुछ संगठन ऐसे हैं जो शोर शराबा को बढ़ावा देते हैं, जैसे रात को जगराते वगैरह करा करके, अब जगराते तो माता के होते हैं, माता मन के अंदर रहती है, ये लोग शोर शराबा करते हैं, माता मैनू मिल जाए, माता मैनू मिल जाए, शेरा वाली माता, वैष्णो दा जगराता, तो माता तो मन के अंदर है, बाहर शोर शराबा करने से माता किसी को प्राप्त नहीं हो सकती, क्योंकि रात के बारह बारह एक एक बजे तक यदि जगराते होते हैं, इतना शोर शराबा होता है तो कोई भी विद्यार्थी न अच्छी ढंग से पढ़ाई कर सकता है, कोई भी रोगी आराम भी नहीं कर सकता है, कोई भी चाहे निरोगी भी हो उसे भी अच्छी नींद नहीं आती। नींद नहीं आती मतलब नींद आती ही नहीं है, तो वह प्रदूषण है, ध्वनि प्रदूषण, जिसका विरोध होना चाहिए। कुछ कुछ संगठन ऐसे हैं जो नशा करके बेखौफ टोक रात को घूमते हैं, लोगों को परेशान करते हैं। तो इन संगठनों से जुड़ने का हमें कोई आनंद प्राप्त नहीं हो सकता। इसके विपरीत हमें देख करके ये दुख होता है कि ये पता नहीं कैसे लोग हैं, राक्षस लोग हैं। देवताओं और राक्षसों में क्या अंतर है? एक बार देवताओं और राक्षसों में युद्ध हुआ, किसी ने बीच बचाव किया कि युद्ध करने से कुछ हासिल नहीं होगा, हमें श्रेष्ठता दिखानी चाहिए कि देवता कौन है और राक्षस कौन है। मतलब कि कौन का मतलब कि कौन श्रेष्ठ है, देवता श्रेष्ठ हैं या राक्षस श्रेष्ठ हैं, उनमें से प्रतियोगिता कराई जाए। प्रतियोगिता में क्या था कि दोनों को, राक्षसों और देवताओं को अलग अलग पंक्ति में बिठा दिया जाए और उनके दोनों हाथ बांध दिए जाएं और हाथ बांधते हुए ही भोजन करना है। जो भोजन कर लेगा वही श्रेष्ठ सिद्ध हो जाएगा। तो क्या हुआ, दोनों पंक्तियों में आगे भोजन रख दिया गया और ऐसे दोनों समूहों के हाथ बांध दिए गए।
पहले पहली पंक्ति में राक्षसों को, दूसरी पंक्ति में देवताओं को खड़ा किया गया, बैठाया गया। तो पहली जो बारी थी राक्षसों की, तो राक्षसों ने क्या किया, जो भोजन आगे पड़ा हुआ था वो भोजन स्वयं तो खा नहीं सकते थे क्योंकि हाथ मुड़ नहीं सकते थे, तो भोजनों को उठा उठा कर ऐसे पीछे फेंकते रहे, अपने शरीर के ऊपर फेंकते रहे। तो वो सारे के सारे भूखे रहे और उनके सारे शरीर भोजनों से लथपथ हो गए, खराब हो गए। तो उन राक्षसों को अलग खड़ा कर दिया गया। फिर आई देवताओं की बारी। अब देवताओं देवता अपने आप को कैसे श्रेष्ठ सिद्ध करें? अब देवताओं ने अपनी दो पंक्तियां बनाई, आमने सामने, आमने और सामने दो पंक्तियां बनाई, बीच में भोजन रखा गया। जैसे ही उनका हाथ ऐसे आगे बंधा हुआ था और वो भोजन करा करके दूसरे व्यक्ति के मुंह में डाल रहा था, एक दूसरे के व्यक्ति के मुंह में डाल रहा था। तो हम ये देखते हैं, क्या देखते हैं कि देवताओं ने सभी ने आनंदपूर्वक भोजन किया। खुशी, इतनी खुशी से भोजन करना, मधुरता से बातें करते हुए भोजन किया। तो देवताओं ने अपने आप को श्रेष्ठ सिद्ध घोषित किया। इसी प्रकार के संगठन के साथ हमें भी रहना चाहिए। कुछ जैसे समाज की भलाई करने वाले संगठन हैं जो आंखों के कैंप लगवाते हैं, जो खून दान के कैंप लगवाते हैं, जो वृक्षारोपण करते हैं, जगह जगह अच्छे वृक्ष लगाते हैं, घर के बाहर पार्कों के अंदर या कहीं और मैदान में वृक्ष लगाते हैं। वो समाज की भलाई का कार्य कर रहे हैं। ऐसे संगठनों से जुड़कर हमें बहुत ही आनंद प्राप्त होता है। दूसरा, कुछ ऐसे संगठन भी हैं जैसे खेल के बहुत ही अनुयायी खेलों को प्रोत्साहन देते हैं, क्योंकि खेल ज़्यादातर समूह में खेले जाते हैं। तो नौजवानों को कुछ इनाम दिए जाते हैं, उनको आगे बढ़ने का हौसला दिलाया जाता है। इस प्रकार दूसरे समूह जैसे कवि सम्मेलनों में अलग अलग नौजवानों को अलग अलग कविताएं सुनाने का मौका दिया जाता है, जो किसी भी विषय पे हो सकती हैं, जिससे कुछ प्रेरणा हासिल हो। तो नौजवानों के अंदर बोलने की कला का भी विकास होता है। तो संगठनों के समूह में आनंद की प्राप्ति के लिए हमें ये देखना होगा कि हमें राक्षस बनना है या देवता बनना है, हमें बुराई का साथ देना है या अच्छाई का साथ देना है, क्योंकि अच्छाई के अंदर आनंद ही आनंद है और बुराई के अंदर दुख ही दुख है, गम ही गम है। इन बातों को समझते हुए हमें अनुभव करना होगा कि हमें आनंद की तरफ जाना है। धन्यवाद।